Hey guys welcome back to my channel. आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं सीरियल गुम है किसी के प्यार के बारे में। तो जैसा कि आप सब जानते हैं, सीरियल गुम है किसी के प्यार में 2020 में स्टार प्लस में लॉन्च हुआ था। सीरियल नील भट्ट, आयशा सिंह और aishwaryasharma के साथ शुरू हुआ था और लीप के बाद कास्ट में बदलाव किया गया। विराट, सई और पाखी की कहानी को दर्शकों ने काफी पसंद किया। वहीं लीप के बाद bhavikasharma, शक्ति अरोड़ा और सुमित सिंह शो में नजर आ रहे हैं। लेटेस्ट ट्रैक में दिखाया जा रहा है कि सभी और ईशान की दोस्ती हो गई है और दोनों की बॉन्डिंग भी काफी अच्छी हो गई है, जबकि रीवा की वापसी हो गई है और वो भोसले परिवार आती हैं और सबसे माफी मांगती हैं। ईशान कहता है कि उसका उससे कोई रिश्ता नहीं है और वो उसे जाने को कहता है। आने वाला एपिसोड काफी मजेदार होने वाला है। गुम है किसी के प्यार में की कहानी को लेकर कहा जा रहा है कि ईशान को सभी के प्रति अपने प्यार का एहसास हो जाएगा। मीडिया रिपोर्ट्स में कहा जा रहा है कि आने वाले एपिसोड्स में दोनों की शादी हो जाएगी। ईशान और सभी की शादी के बाद सीरियल में कई बदलाव देखने को मिलेंगे। टेली एक्सप्रेस की एक रिपोर्ट की माने तो शादी के ट्रैक के बाद पूरे, अ, परिवार के, अ, शो में जो लोग हैं, कैरेक्टर हैं, उनके बदलाव की संभावनाएं हैं। हालांकि अभी भी मेकर्स की तरफ से कोई ऐसी घोषणा नहीं की गई है, फिर भी लोग कयास लगा रहे हैं। वेल दोस्तों, आपको जो कैरेक्टर अभी है वो पसंद आ रहे हैं या आप कोई चेंजेस चाहते हैं, comment बॉक्स में जरूर लिखेगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई अपडेट के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।